हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक मैं हूँ सुवेल खान सिस्को सेटिफाइट ट्रेनर एंड सीसे एन एक्सपर्ट चैनल में आपका स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम है लेक्चर नंबर 14 में जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि टपल अनपैकिंग क्या होती है और अगर आपको मेरे प्रीवेस वीडियो देखने है तो प्लीज मेरे चैनल पर जाएए सीसी एन एक्सपर्ट यहां पर आपको सारे वीडियो आपको यहां पर मिल जाएगे ठीक है और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बैल आइकन को प्लीज प्रेस करिए ठीक है तो चलिए विडाउट वेस्टिंग टाइम शुरू करते हैं कि टपल एन पैकिंग क्या होता है ठीक है तो यह हमने टपल वगरा क्रेट किया था यूजर नाम का राइट यह हमारा टपल था यूजर नाम का अब अगर मैं यूजर लिखता हूँ तो यह पैकिंग में यूजर नाम का कमेंट में प्लीज बताए ठीक है so user name के अंदर में 3 है तो 3 अगर element है तो 3 variable देना पड़ेगा अब जैसे मैं लिख देता हूँ s1, s2, s3 is equal to user ठीक है अब यह unpacking होगा क्योंकि मैंने 3 item को 3 variable दे दिया अब जैसे मैं s1 लिखूंगा s1 लिखूंगा तो मुझे python दिखा रहा है s2 लिखूंगा तो मुझे 55 दिखा रहा है s3 लिखूंगा तो मुझे 2.5 दिखा रहा है तो जो value यहाँ पे packing में दिखा रही थी वोही value यहाँ पे unpacking में दिखा रही है इस तरह से आप टपल को unpacking कर सकते हो इतना ही नहीं इसमें एक जरूरी चीज इसलिए कहता हूँ वीडियो को end तक देखिए जरूरी चीज ये है कि मान लो आपके टपल के अंदर में तीन element है ठीक है वो तीन element है और आपने मान लो आपने दो variable दे दिया आपने s1 और s2 तो आपको error देदेगा ये देखिए इसी तरह से अगर आपने 4 variable दे दिया s1, s2, s3 कोई भी नाम दे सकते है आप s4 तो भी आपको error देदेगा तो टपल unpacking में इस बात का प्लीज खास ध्यान रखिए कि टपल में जबी भी आप उसको unpacking करते हो तो जितने element है उतने ही variable देना compulsory है कम दोगे तो भी problem आएगी ज्यादा दोगे तो भी problem आएगी ठीक है आपको मेरे वीडियो कैसे लगे comment section में प्लीज बताइए और अगर ये वीडियोस helpful लगा तो प्लीज चैनल को subscribe करना ना भूलिए और अगर किसी को भी online training चाहिए तो ये मेरा whatsapp number है ये email address है मैं ccna ccnp and python programming worldwide सिखाता हूँ live online training होगी demo lecture भी free है और 100% expertise की guarantee है thanks for watching my channel and thanks for your love and support thank you